और बड़े बड़े नाम बहुत ही कम एज का लड़का है और बहुत कम एज में आमीर भाई बहुत बड़ा नाम कमाया है और टॉस मैंने चीता है और पहले बैटिंग करने करने दूने मैंने लिया है बारे मता दो खेतों से खलियान से ये परतवा उबर कर भारत में बोल रहा है और क्लेंट बोल्ड तो बल्लेबाजी में तो नहीं लेकिन गेंदबाजी में यहां पर विकेट जटक दिया है क्या निकेल अपनिंग कर गया क्या निको हमाई टीम के वाइस केप्टन फिलाल मज़ा हैगा हमाई टीम में काफी अचय प्लेयर लास भैर है निक्हील है निक्कू है यह लूग फेमिक्स ऐसेद बॉर्ण को कैसें है आप लोग गाइस मैं बता दू कि आज दिलजीत बड़े कप जो कि मुंगेर में हो रहा है विस्वजीत भेया के बेटे दिलजीत का आज बड़े है और बड़े के अफसर पे चार टीम का मैच हो रहा है जो कि विस्वजीत भेया करवा रहा है डीजे कॉलेज मुंगेर में तो मैं बिल्कुल रही हूँ और मेरी खुद के टीम खेल रही है और पूरे मैच मेरे यूट्यूब चैनल पर लाइब भी दिखाए जा रहा है तो मैं दिखा दू कि अब पानी पूरा घट रहा है जिया देख सकते हैं पानी बिल्कुल घट रहा है और अब लगता है मुझे कि भी भी चार-पांस दिन के बाद अच्छा न्यू जर्सी बन क्या है यह तो आपका जर्सी लग रहा है तो जल्यली रैडी हो जाहिए और गाइज यह देगे स्टॉप पे बैट अवेलेवल है जिनको भी चाहिए आप लोग आ सकते हो और फिलाल यह बाइक है मेरा तभी निकलते हैं हमारे अमपायर सारे नियम समझाते वे इस मैच का सारे रूल से रेगलेशन को फॉलू करना है एक अच्छे स्पोर्स्मेन स्पिरिट की यही पहचान है तो टॉस की पर क्रिया प्रारंब है बैटिंग करेंगा सर तौस हो चुका है और टॉस मैंने चिता है और पहले बैटिंग करने का निर्म्हे मैंने लिया है बारह ओबर का गेम होगा तीन अबर सरकील होगा काफी मज़ा आएगा हमारे टीम में काफी अच्छे प्लेयर है रास ब्यारी है निक्कू है यह लोग बाल खेलने वाले प्लियर है और एगेंस टीम में राहूल वेया है तो जवरदस्त मैच बने वाला है क्या निको हमाई टीम के वाइस कैप्टन फिलाल मैं तुम्हें बना रहा हूं भाई क्या लग रहा है टॉस हम लोग जीते हैं कितना स्कॉर बनेगा बारा ओबर के गेम बाड़ावर में हम लोग चाहेंगे कि 200 पलस इसकोर हो जाए 200 पलस अरे वाद रास भी आड़ी वाड़े में क्या बोलना चाहोगे और बोलिंग भी बहुत बढ़िया करेगा और रासोदा आप तो बहुत पहले से यहां पे खेले वें लगबग बहुत सारा मैच इस ग्राउ लोग की टीम बना सकते हैं लोग चाहेंगे एक सौसी नभी बड़ एक सौसी नभी और हमारे बीच रभी वे आ गया है रभी विया बाइक खर देगा वाव क्या बाइक लगड़ा हुआ है रभी मेरा कैप आपके पास अच्छा हमारे आपनर बल्लेवाज अंकुर वेया और सोनू बैटिंग करने के लिए गया हुआ है तो एक राइट हैंड के बल्लेवाज और एक लेफ्ट हैंड के बल्लेवाज और एगेंस टीम ग्राउंड में आ चुकी है राहुल स्पोर्ट की टीम है और काफी अच्छे टीम है उनकी वी काफी अच्छे चे प्लेयर है उनमें गेंद वाज गगन का सामना करेंगे वे बिट्टू अच्छी गेंद अच्छी गेंद सीधे पैर पर मारी है बहुत तेज और अगर ये जे सिक्स के लिए जाते तो थोड़ा जोखिम जरूर होता यहां पर अच्छा बचाओ यहां पर बलिवाज बिट्टू मैक्सी के द्वा और अगली गेंद शामना करेंगे इस बार उठाकर खेला चाहा था और यहां पर बहुत बड़ी अपील और अंपायर ने सीधा फिंगर यहां पर उठा दिया है इसकोर किता हुआ है इसकोर किता हुआ हुआ है पुली स्लेट में रहा करते थे तो एक सबाधतर रन हुआ है कि अब यहां से इसकोर बहुत बड़ा है तो कुछ नहीं हो सकता है तो मेक्सी के बारे मता दो खेतों से खलियानस यह परतवा उबर कर भारत में बोल रहा है और भारत यह टेनिस क्रिकेट टीम का सदस्वी है बिट्टु मैक्सी और बड़े-बड़े नाम तो बल्लेबाजी में तो नहीं लेकिन गेंदवाजी में यहां पर विकेट जटक दिया है पहले आना चाहिए था काफी फैन फॉलॉइंग है बिट्टु मैक्सी का उनको दर्सक देखना चाहते हैं हाला कि गेंदवाज के रूप में उनकी बहुत बड़ी पहचान है नहीं मैं बता देना चाहता हूँ जो बल्लेबाजी इनके पास टैलेंट है वो अभी बहुत कम खिलाडियों में है जिस तरह के शौर्ट से इन्होंने इजात किया है आमीर भाई जिस तरह के शौर्ट से ये मारते हैं मुरीद हो जाएंगे बिल्कुल मैंने देखाया है इनके बह होते वें अमपायर ने ना का रहा साथ दूसरी विकेट भी मिल सकती थी विट्टू को यहां पर बहुत ही कम एज का लड़का है और बहुत कम एज में आमीर भाई बहुत बड़ा नाम कमाया है अपने छोटे से छेतर से निकल कर बहुत उचाहियों तक पहुंचा यह गया और इस भी चारी स्टॉके के मदद से दीरे दीरे इसको और एक सो तीस के तरफ अगरसर होती हुए अब ज़्यादा कुछ तो बचा नहीं इसमें बहुत अच्छा थ्रो बॉंडी लाइन से डिरेक्ट विकेट पर सीधा आउट कर दिया है बिट्टू को और जो पहला सभी फैनल मुकाबला रहा था जिसमें गिलैक्सी की टीम ने 169 रनों को चेस किया है अब उनके लिए एक बड़ी चुनोती है बिट्टू मैक्सी जैसी शक्ति शाली बिहार के सभी बेहतरीन बेहतरीन खिलारी और उसके खिलाफ किस टैप के रन निती होगी सली मलिक आये हैं सली मलिक आये हैं अन्ती में विकेट के रूप में लंबे कतके लेकिंगए पार्ट अफ गेम वीन लूज अच्छा इंटर्टेनिंग रहा और ऐसा महसब उससभ दिल जीत ने दिया है और दिल जीत लिया है और उन्ही के जनम दिन पर इस टैप का यह आयो और क्लेंट बोल्ड क्या मिर्भाई बच्चे के अब तक जो है आज घ्यासा नहीं कि आप तक हम लोग दिलजीत को नहीं देख पाए बिल्कुल वो आएगा अभी घर में जो भी आप चारिकता है उसे पूरी करके जिया दनेवार काफी अच्छा आयोजन हो रहा है मैं थेंक्यू पर चाहूंगा भईया को कि इतना अच्छा टूनामेंट कर वा रहा है अच्छली कोई ऐसा सूचता नहीं कि बेटे के जनम दीन पे इस तरह का आयोजन करवाना लेकिन मुझे लगता है इस आयोजन के बाद न लेकिन आगेंस टीम जूनियर टीम थी काफी अची के लिए जोड़ा ताली हो जाए दर्दको जिया इसे कॉंपिटेंस जगेगा जितने भी जूनियर के लाई है कि हां आज अच्छी टीम को हरा है तो कल आगे जाने का मौका मिलेगा जली उसने पानी पिलाया लिगे लिग अच्छी निंगे और भी हार अब कारौण तश्रिस तंबर को झीटीवी पर फे इनका कारी करह मैं जिसमें इलीश यादभ जो के एक यूटिवर्स को मैच होने जिसमें कि एलिज जूदब का टीम रहेगा और सुवानिवाल का टीम रहेगा और भी अभी शेक का टीम रहेगा जितने भी यूटिवर्स है बने बने यूटिवर्स